आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। International Relations की सीरीज हम देख रहे हैं और आज हम बात करेंगे भारत और china के रिलेशंस की। I hope आपने इससे पहले इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस देख लिए होंगे। देखिए दोस्तों, मैंने जितनी किताबें पढ़ी हैं, बहुत किताबें पढ़ी हैं वैसे मैंने, और डेली मेरा कम से कम दिन का सात आठ घंटा पढ़ने में ही जाता है। तो जो भी ज्ञान है वो मैं दूंगा और ये सीरीज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आज हम बात करेंगे भारत और china relations की। ये कंटिन्यूएशन देखिए, इसमें हफ्ते में मैं एक दो लेक्चर लाता रहूंगा, प्रॉपर डेट नहीं बता सकता। हिस्ट्री की तो सीरीज चली रही है, वो किताबें मैं ऑलरेडी कवर कर ही रहा हूं, ठीक है। हिस्टोरियोग्राफी अभी फिलहाल वो मॉड्यूल चल रहा है। तो हम देखेंगे आज भारत और china के रिलेशंस की। इससे पहले हम आगे बढ़े, आपको आजादी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। A very happy Independence Day to all of you. भैया देखो, इस मिट्टी में ना सारे भारतीयों का खून शामिल है, तो आज के दिन बिल्कुल सेलिब्रेट करो, जोर से बोलो हम आजाद हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत मजा आएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करो यार, आप देख लेते हो 50 टू 60% लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो ऐसा ना करो, एक सेकंड लगेगा, सब्सक्राइब करो, देखो फायदा उठाओ पूरा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, आपसे मैं कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपनी आईडीज जो है Facebook की और ट्विटर की वो मैं लिंक कर दूंगा, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल भी लिंक कर दूंगा ताकि आप वहां से pdf ले सकें। चलो हाँ, टेलीग्राम चैनल है, यहां से आपको तुरंत pdf मिल जाएगी, वो मैं अभी कमेंट बॉक्स में लिंक कर दूंगा। मतलब जैसे ही ये लेक्चर अपलोड होगा आपको कमेंट बॉक्स में वो मिलेगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा, तो वहां पे मुझे आप फॉलो भी कर सकते हैं और pdf भी ले सकते हैं। चलो बढ़िया, अब हम बात करते हैं भारत और china relations की। देखो एक चीज समझो, भारत और china आ, ये जब से इंसान ने अपनी चेतना जगाई है, कॉन्शियसनेस, जब से वो कॉन्शियस हुआ, जब से वो इंटेलिजेंट हुआ है, तब से भारत और china एग्जिस्ट कर रहे हैं। भारत हिंदी चीनी भाई भाई, पता है हम ऐसा क्यों कहते हैं? हम ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि भारत और china उनकी स्टोरी बिल्कुल सिमिलर है। और पूरी दुनिया में देखो, अगर दो प्राचीन सभ्यताओं की बात करें, वो मैंने कवर किया है, सबसे ओल्डेस्ट जो थी वो आपकी मेसोपोटामियन थी, लेकिन ये तो बाद में डिस्कवर हुई है ना। मेसोपोटामिया का तो पहले नामो निशानी मिट गया था, ये तो बाद में डिस्कवर हुई सब। उसके बाद आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन जो सबसे पहले से चली आ रही थी, और आपकी चाइनीज सिविलाइजेशन, फिर इजिप्शियन सिविलाइजेशन भी, अमेरिकन, लेकिन इंडस वैली सिविलाइजेशन और चाइनीज सिविलाइजेशन अगर आप एंशिएंट, ये तो सबसे पुरानी सभ्यताएं थी जो आई थी, आप समझ रहे हो। china येलो रिवर के पास और india मतलब इंडस वैली सिंधु रिवर के पास, इंडस नदी, इंडस रिवर के पास, ये आप समझे। तो ऐसा है ना, china और भारत हमेशा से कंपटीशन में रहे हैं और स्टोरी बिल्कुल सिमिलर है। अभी मैं बताऊंगा, ये भारत है, ये china है। अब कैसे सिमिलर है स्टोरी? दोनों ही अपनी एंशिएंट हिस्ट्री पे नाज करते हैं, क्योंकि दोनों की ही, भारत की भी, भारत याद रखिएगा 1947 का भारत, इसमें बांग्लादेश मिला लीजिए, पाकिस्तान मिला लीजिए, अफगानिस्तान का भी थोड़ा पार्ट मिला लीजिए। भैया अकबर तो काबुल तक पे उनका पूरा वर्चस्व चलता था ना, ये है पूरा भारत, तो china से कम नहीं है। और तिब्बत, खैर 1912 के बाद तिब्बत आजाद हो गया था, लेकिन चलिए china का हमेशा से तिब्बत पे इन्फ्लुएंस रहा था। तो 1947 से पहले, मतलब 1947 से पहले, और china की बात करें तो 1949 से पहले अगर हम एंशिएंट हिस्ट्री में जाएं तो भारत और china बिल्कुल साथ साथ चले। You will be surprised to know, मैं जब इतिहास पढ़ता हूं तो china और भारत में मुझे बहुत सिमिलैरिटी मिलती है। भारत का इतिहास कमाल का, कमाल का भारत का इतिहास। यहां पे जो हुआ वो हर जगह कहते हैं ना कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, उसके बावजूद हम लोग एक साथ चल रहे थे। सिक्स स्कूल्स ऑफ फिलोसफी निकले यहां पे, स्टेट मॉडल निकला, भारत की एंशिएंट साइंस कमाल की, सब लोग सीख के गए और उसके बाद अरब में जाके साइंस को डेवलप किया। और china में भी यही हो रहा था, china में भी सिक्स स्कूल्स ऑफ फिलोसफी निकले हैं। china की भी एंशिएंट मेरिटोक्रेसी थी china में, सिविल सर्विस आज भी china का नंबर वन है, भारत का नंबर टू है, क्योंकि सिविल सर्विस china में बहुत पहले से शुरू हो गया था, 2000 साल पहले से। जब से china में सभ्यताएं, एम्पायर्स आए, डायनेस्टी, तब से सिविल सर्विस, मैंने बताया था ना। अच्छा, Chinese empire, Indus valley civilization, इन सब पे ये एंशिएंट हिस्ट्री आप खोल के देखिएगा, मैंने लेक्चर कवर किए हैं। कमाल की सभ्यता, पेपर china में इन्वेंट हुआ, गन पाउडर china में इन्वेंट हुआ। भारत की बात करें तो भारत में बहुत ज्यादा डेवलपमेंट, इतना खूबसूरत भारत के शहर होते थे। साउथ में चले जाइए, कमाल का डेवलपमेंट। साउथ को जो एम्पायर, पल्लव, हर्षवर्धन नॉर्थ में, नीचे पल्लव हो गए, मतलब अगर क्रोनोलॉजी की बात करें, नीचे पल्लव, उसके बाद आपके चालुक्यास, चेरास, पांड्यास, कमाल का डेवलपमेंट, एक्सपेंशन, भारत एक्सपैंड भी कर रहा है, और ये हिंसा के माध्यम से नहीं भैया। जो चोल एम्पायर था वो तो पूरा श्रीलंका तक उसके कब्जे में था। कब्जे में इन द सेंस की याद रखिएगा कि ये कोई आ, ऐसा नहीं है कि आ, भारत ने हिंसा के बल पे सब पे कब्जा किया, नहीं। सिल्क रूट, china का सिल्क रूट, china का सिल्क रूट भारत से ही तो पास होता था ना। सिल्क रूट की बात करें तो ये पूरा पास होके पूरा ये यूरोप तक जाता था। और वही आज जो मॉडर्न अगर प्रोजेक्ट की बात करें तो वही one belt one road, BRI जिसको बोलते हैं। भैया देखो, china का इस समय मूड इसलिए खराब है क्योंकि वो चाहता है कि भारत उसके साथ आ जाए। china पूरी कोशिश कर रहा है कि भारत जो है वो बेल्ट रोड इनिशिएटिव के साथ जुड़ जाए, लेकिन china, भारत कभी जुड़ेगा नहीं, जुड़ना भी नहीं चाहिए क्योंकि वो पीओके से पास हो रही है। आप समझ रहे हैं? लेकिन भारत के बिना इट इज इम्पॉसिबल. कैसे भारत के बिना इट इज इम्पॉसिबल? अरे भैया, ये ग्वादर पोर्ट यहां पे डेवलप कर रहा है china, और ये बलूचिस्तान का एरिया है, बलूचिस्तान डिस्टर्ब्ड है।
और अगर उसको भारत की मदद नहीं मिली तो सोचिए बहुत मुश्किल होगा। एनीवे, वो एक अलग टॉपिक है, उस पर फिलहाल हम नहीं जाते हैं। लेकिन एंशिएंट हिस्ट्री को लेके भारत और अभी तो china भारत आप देख रहे हैं खाली ट्रेड में ये लोग कंपटीशन, हिस्ट्री में भी कल्चर में भी दोनों कंपटीशन करते हैं कि हमारा कल्चर महान, हमारा कल्चर महान। और india भी, india तो खैर पूरी दुनिया के स्पिरिचुअल लीडर है, china भी अपने आप को यही बताता है। भारत भी जहां पे भी हम जाते हैं हम अपनी स्पिरिचुअलिटी को सबसे ऊपर प्रेजेंट करते हैं। योगा हो गया, मेडिटेशन हो गया, ध्यान, ये सब हमने दिया है दुनिया को, ठीक है। और पूरी दुनिया आज हमको फॉलो कर रही है। अगर स्पिरिचुअलिटी की बात करें, china भी यही अपने आप को पोर्ट्रे करता है। तो दोनों का इतिहास बहुत इंपॉर्टेंट। china में कॉन्फ्यूशियनिज्म, कॉन्फ्यूशियस सबसे महान दार्शनिक china की अगर बात करें, उनका प्रभाव आज भी हमको देखने को मिलता है। तो आप देख सकते हैं ना कि भारत और china, भारत की सबसे पहली अगर इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करें तो सबसे पहली और चाइनीज सिविलाइजेशन दूसरी थी। china में बुद्धिज्म भी है, भारत में भी बुद्धिज्म, बुद्धिज्म भारत से ही आया, china में फैला वो, आप समझ रहे हैं। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत और china अगर एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो अपनी हिस्ट्री को लेके काफी ये लोग अपने कल्चर को लेकर, हिस्ट्री को लेकर प्राउड फील करते हैं, और है भी, हमारा भी कल्चर बहुत बेहतरीन रहा है, china का भी कल्चर बहुत बेहतरीन रहा है। अब हम आते हैं दोस्तों, ये तो चलिए ये मैप, अरे यार देखो एक चीज थोड़ा सा आपको कॉम्प्रोमाइज फ्लिपिंग होगी, मैं मैं मैप आपको वक्त वक्त पे दिखाता रहूंगा। एनीवे अभी हम फिलहाल थोड़ा सा 1947 पे थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। देखो अब क्या हुआ कि जब वक्त आगे बढ़ा, इधर भारत में भी डायनेस्टीज आ रही थी, ठीक है, रूलर्स आ रहे थे, और china में भी यही हो रहा था। china का इतिहास मैं बहुत डीप में नहीं जाऊंगा क्योंकि हमारा थोड़ा टॉपिक जो है वो मैं, मेरा जो मुख्य मकसद रहेगा वो 1949 के बाद का रहेगा, ठीक है, कि क्या हुआ लेकर वहां से लेकर अभी तक क्या हुआ है। अब जब कॉलोनियल हिस्ट्री की हम बात करते हैं, वहां से चीजें बदली। अब वो भी भारत और china साथ साथ चले। 1757 से अगर आप china और भारत को कंबाइन कर दें, you will be surprised to know 50% से ज्यादा जीडीपी भारत और china अकेले कंट्रोल करते थे। china से भी सब जाता था बाहर, भारत से भी सब। उसके बाद भारत में यूरोपियंस आना शुरू हो गए। भारत में भी यही हो रहा था, china में भी यही हो रहा था। china में भी गए, भारत में भी गए। china और जापान में कॉन्फ्लिक्ट तो शुरू हो गई थी ना 1891 के बाद से, china और जापान में इधर। एनीवे उस पर मैं अभी आता हूं, बस मैं दो मिनट लूंगा, आपको समझा दूंगा। हालांकि सब मैंने कवर किया है अपने पिछले लेक्चर्स में, बट मैं आपको यहां पे समझा देता हूं। भारत में क्या हुआ, 1757 से पहले भारत और china बहुत बड़ी पावर थे, ठीक है, बहुत पैसा कमाते थे। 1757 के बाद बैटल ऑफ प्लेसी हुई, मॉडर्न हिस्ट्री खोल के देखिएगा, बैटल ऑफ प्लेसी का वर्ड है, सब बदल गया। भारत में ब्रिटिश का वर्चस्व, कॉलोनियलिज्म भारत में शुरू हो गया।
और अगर बात करते हैं china में 1800 से लेकर 1912 तक china एक प्लेग्राउंड बन गया था। china के बारे में यह बोला जाता था ये खरबूजा है, ये तरबूज है, इसको काट लो। इसका मतलब यह था कि बहुत सारी कॉलोनियल पावर्स जो हैं वो china में रूल कर रही थी। भारत में हालत फिर भी ठीक थी, लेकिन china की हालत बहुत खराब थी। भारत में इधर ब्रिटिश कंट्रोल कर रहे थे, ब्रिटिश ने पूरा रूल शुरू कर दिया, और china में अमेरिका, जापान, रशिया, इंग्लैंड, ये सब भारत, ये china में जो china और रशिया में बहुत टाइम से ही वो बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट रहता है, ठीक है, वो रूल कर रहे थे। उनका पूरा डायरेक्ट इन्फ्लुएंस था। डायरेक्ट रूल तो यहां की जो डायनेस्टी थी उनका था। चलिए मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए वो कौन सी डायनेस्टी थी। चलो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ ये कि इस समय एटीन्थ सेंचुरी में कौन सी डायनेस्टी रूल कर रही थी, कौन सा एम्पायर था। अगर हम बात करते हैं यहां पे जो यूरोपियन पावर्स रूल कर रहे थे china में, china को उठने ही नहीं दे रहे थे, पूरा कंट्रोल इनका। दो ओपियम वॉर लड़े china के, दो ओपियम अफीम की, देखो ब्रिटिश, ब्रिटेन में अफीम होता, मतलब इधर अफगानिस्तान और इधर एरिया में पूरा अफीम, तो ब्रिटेन वहां से लेकर अफीम जो है वो china में भेजता। ओपियम को शायद अफीम ही कहते हैं ना, क्यों? तो आ, china जो है वो अफीम, तो china में अफीम आता और china के लोगों को इसकी आदत पड़ गई। तो जब वहां के राजा ने बोला कि अरे यार ये क्या हो रहा है, दो वॉर लड़े, ब्रिटेन ने china को हरा दिया कि तुमको अफीम लेनी पड़ेगी। जितने भी वॉर लड़े china ने ब्रिटेन के साथ, फ्रांस के साथ, जापान, सब हारा, china सबका सब हारा। तो china में बहुत बुरी हालत हो गई थी। और 1912 में china में रेवोल्यूशन आ गया। चाइनीज सिविल वॉर पे लेक्चर देख लीजिएगा, आपको सब पता चल जाएगा। और इधर भारत में भी पैरेलल ही अब मूवमेंट्स की शुरुआत हो गई है, आप समझ रहे हैं। china में रेवोल्यूशन आया, फिर उसके बाद चाइनीज सिविल वॉर शुरू हो गया। कम्युनिस्ट china में सबसे पहली पार्टी बनी थी कुओमिंटांग, केएमटी पार्टी, चियांग काइशेक और सन यात-सेन। सन यात-सेन सबसे पहले, सन यात-सेन ने पार्टी बनाई थी और बाद में china के प्रेसिडेंट भी बने, पहले युआन शिकाई, फिर बाद में सन यात-सेन। ये मैंने पूरा कवर किया, आप देख लीजिएगा चाइनीज सिविल वॉर में। और उसके बाद आपके माओ जेडोंग आए, मतलब कम्युनिस्ट पार्टी जो है, कम्युनिस्ट पार्टी और केएमटी के बीच में सिविल वॉर शुरू हो गई। ये 1925 से लेकर लगातार जब तक वर्ल्ड वॉर टू खत्म नहीं हुआ तब तक चली। अब दोस्तों भारत को 1947 में आजादी मिल गई, आप समझ रहे हैं, 1947 में भारत आजाद हो गया। भारत और china के रिलेशन बहुत बढ़िया थे जब तक चियांग काइशेक थे। चियांग काइशेक कुओमिंटांग पार्टी, अभी मैंने बताया ना, जब 1912 में यहां पे क्रांति आई, रेवोल्यूशन आया, जिन्हाई रेवोल्यूशन जिसको बोला जाता है, अक्टूबर रेवोल्यूशन भी इसको बोला जाता है। तो यहां पे सन यात सेन ने china को पूरा यूनाइट करने का सोचा। चियांग काइशेक उसके बाद आए। सन यात सेन, जब सन यात सेन की मृत्यु हो गई नाइनटीन ट्वेंटीज में, तब चियांग काइशेक आए और चियांग काइशेक ने china को यूनाइट कर दिया। लेकिन इधर कम्युनिस्ट थे और कम्युनिस्ट और चियांग काइशेक की बिल्कुल बनती नहीं थी, तो सिविल वॉर शुरू हो गया। चियांग काइशेक के भारत के साथ रिश्ते बहुत बढ़िया थे, इतने बेहतरीन रिश्ते थे। 1949, 45 से लेकर 49 दोबारा जब सिविल वॉर शुरू हुआ, क्योंकि जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गया था तो कम्युनिस्ट और चियांग काइशेक साथ में आ गए। 1945 से लेकर 49 तक जब वर्ल्ड वॉर टू शुरू, जब चाइनीज सिविल वॉर दोबारा शुरू हुआ, सेकंड फेज शुरू हुआ, किसी ने नहीं सोचा था, लेकिन चियांग काइशेक हार गए। चियांग काइशेक ने china को यूनाइट किया और चियांग काइशेक फिर ताइवान भागे। आज भी चियांग काइशेक तो अब तो नहीं है, लेकिन जो सरकार है, जो कुओमिंटांग की, वो ताइवान से ही चलती है। ताइवान को रिपब्लिक ऑफ china बोला जाता है, आरओसी, और china को पीपल रिपब्लिक ऑफ china, जो जिन्होंने जिसको माओ जेडोंग ने बनाया। तो कम्युनिस्ट को किसी ने नहीं सोचा था कि कम्युनिस्ट जीत जाएंगे, कम्युनिस्ट जीत गए। और अगर दोस्तों माओ जेडोंग की जगह चियांग काइशेक आए होते तो भारत और china के संबंध बहुत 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 अच्छे होते। माओ जेडोंग जो है, माओ जेडोंग ने तो आपको पता ही है, वो तो वॉर छेड़ दिया भारत के खिलाफ 1962 का, और कितनी दिक्कत है आज भी उसकी प्रॉब्लम। लेकिन अगर चियांग काइशेक, तो भारत और चीनी सच में भाई भाई होते, लेकिन चियांग काइशेक आ नहीं पाए और चियांग काइशेक को इधर ताइवान में मतलब फिर जाना पड़ा। ठीक है, वो चाइनीज सिविल वॉर में मैंने कवर किया, वो देख लीजिएगा, इसीलिए मैं बार बार उसका आपको रिलेवेंस वो आ, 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 वो चाइनीज सिविल वॉर में आप देख लीजिएगा, इसीलिए मैं आपको वो लेक्चर बार बार बता रहा हूं। ठीक है, अब हम थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं। अब हम उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद क्या हुआ वो देखते हैं। 1949 में माओ जेडोंग आ गए। ठीक है, ये तो चलिए मैं आपको बता ही चुका हूं। 1949, 69 बोला क्या मैंने? नहीं, 49 ही बोला शायद। 1949 में रिपब्लिक ऑफ china बन गया। अब किसी ने नहीं सोचा था, लेकिन कम्युनिस्ट आ गए। ठीक, सोवियत की यहां पे डेफिनेटली बैकिंग थी। अब ऐसा है दोस्तों, भारत दूसरा देश बना था जिसने china को रिकॉग्नाइज किया। बर्मा पहला था, भारत दूसरा था। जब पूरी दुनिया ने पीपल रिपब्लिक ऑफ china, आप अपना भी देश बना सकते हैं अगर दुनिया उसको रिकॉग्नाइज करे, पूरी दुनिया ने जब पीपल रिपब्लिक ऑफ china को नकार दिया तब भारत पहला था। जवाहरलाल नेहरू ने यहां पे गलती की। जवाहरलाल नेहरू यकीनन एक बहुत बहुत बड़े बहुत बड़े लीडर थे, उनकी बुराई बहुत ही गलत, ये बहुत गलत नैरेटिव है दोस्तों। जवाहरलाल नेहरू का स्टेचर इतना बड़ा था कि पंद्रह साल तक उनको कोई हराने वाला नहीं था। ठीक है, और जवाहरलाल नेहरू, लेकिन उनकी गलतियां भी बहुत थी। china के मामले में उन्होंने गलतियां की और ये जवाहरलाल नेहरू को बाद में रियलाइज हुआ कि हां मैंने गलती की। ठीक है, गलतियां क्या थी अब हम जवाहरलाल नेहरू की देखते हैं और उसके कंटेक्स्ट में मैं ये लेक्चर आपको आगे ले जाता हूं। भारत ने क्या किया कि भारत ने पीपल रिपब्लिक ऑफ china को रिकॉग्नाइज किया। जब अमेरिका, इधर अमेरिका का मूड खराब है, याद रखिएगा अमेरिका यहां पे सही है, अमेरिका वैसे तो बहुत चीजों में गलत है लेकिन यहां पे सही था भाई। वो चियांग काइशेक को सपोर्ट कर रहा था और वो कम्युनिस्ट को क्यों सपोर्ट करेगा? कम्युनिस्ट और अमेरिका, कम्युनिस्ट और कैपिटलिस्ट बिल्कुल ऑपोजिट आइडियोलॉजी। अमेरिका की पूरी लड़ाई कम्युनिस्टों के खिलाफ रही, रही है, ये आपको पता ही है, मैंने कवर किया पूरा। तो अमेरिका थोड़ी ना सपोर्ट करेगा, लेकिन भारत सपोर्ट कर रहा था, भारत पूरा china को सपोर्ट कर रहा था। इनफैक्ट 1949 में दोस्तों तिब्बत की मैं आपको कहानी बताता हूं। चलिए तिब्बत, ये, ये देखिए, ये तिब्बत है। अब देखिए आप 1949 से पहले जब देखो तिब्बत जो है वो china के कंट्रोल में हमेशा रहा था, वर्चस्व रहा था। हाँ, भूटान हो गया, म्यांमार हो गया, और इधर उन जो इधर वाले एरियाज उन पे china का कोई कंट्रोल नहीं था, ठीक है। लेकिन तिब्बत हमेशा से china के पास रहा था, ये सच भी है 1912 से पहले। लेकिन 1912 में जब रेवोल्यूशन हुआ तो तिब्बत ने भी आजादी ले ली, ठीक है। लेकिन 1912 से पहले कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी क्योंकि भारत और china के संबंध अच्छे थे, रिलेशंस। 1912 के बाद भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अब यहां पे ब्रिटिशर ने क्या किया, ब्रिटिशर ने मैकमोहन लाइन बनाई, आपने नाम सुना होगा। लेकिन ये जो ट्रीटी थी 1914 में तिब्बत के साथ साइन की थी। china ने क्या किया, जैसे ही china में कम्युनिस्टों की सरकार आई 1949 में, ये बहुत बड़ी गलती थी दोस्तों, ये, ये प्रोबेबली बहुत, china ने तिब्बत को ऑक्यूपाई कर लिया और भारत ने तिब्बत को रिकॉग्निशन दे दिया। ये बहुत बड़ी गलती हो गई हमसे। भारत ने बोला कि ठीक है तिब्बत हमेशा से china का रहा है तो क्या प्रॉब्लम है, अमेरिका इस मुद्दे को यूनाइटेड नेशंस ले गया, ठीक है। लेकिन भारत ने बोला कोई दिक्कत नहीं, भारत इसको रिकॉग्नाइज किया क्योंकि भारत को लगा था कि china कभी हम पर अटैक करेगा ही नहीं। china और हम और चीन जो है, चीनी, भारतीय चीनी भाई भाई, यही बहुत बड़ी, देखो तिब्बत एक बफर जोन है ना। अरे यार पहले china की बाउंड्री कहां से भारत में लगती थी, ये तो तिब्बत है, कहां से लगती थी, नहीं लगती थी। और तिब्बत पीसफुल देश है भैया। अरे तिब्बत तो यार, तिब्बत की बात करें वो तो दलाई लामा का देश है। दलाई लामा तो हर जगह बेचारे अब तो भारत से सरकार चला रहे हैं, ठीक है, हर जगह वो पीसफुल मैसेज बताते हैं, शांति का संदेश देते हैं। तो तिब्बत से रिश्ते तो हमारे बहुत अच्छे थे, लेकिन सबसे बड़ी बात है तिब्बत एक बफर जोन था और तिब्बत को जैसे ही china ने एनेक्स किया 1949 में, बाउंड्री जो है ना वो हमारी लगने लगी। अब china से, अब देखिए अभी अगर प्रेजेंट china देखें ना तो ये है, अब देखिए ये हमारी, तभी तो china अब देखिए वो यहां पे इस एरिया में, ये वाले जो उत्तराखंड एरिया है और इधर सिक्किम वाला एरिया, यहां पे हमेशा प्रॉब्लम करता रहता है। अब अमेरिका चला गया यूनाइटेड नेशंस, ये चीज किसी को बर्दाश्त नहीं है। अब देखिए थोड़ा सा डायनेमिक समझिए, जवाहरलाल नेहरू ने ऐसा क्यों किया। एक तो जवाहरलाल नेहरू के जो इर्द गिर्द लोग थे ना वो थोड़े कम्युनिस्ट थे, जैसे के एम पनिकर जो थे वो थोड़े प्रो चाइनीज थे, वो फर्स्ट इंडियन एम्बेसडर बने china को और वो प्रो चाइनीज थे। उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को समझाया कि देखिए अभी हमको china का सपोर्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए था, बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। लेकिन उन्होंने फिर दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा इशू आता है कि भारत यूनाइटेड नेशन सीट छोड़ दे, ये बिल्कुल सही है।
अभी मैं उसका भी आपको बताऊंगा कि वो क्यों सही था और क्यों सही नहीं था, ठीक, दोनों आपको पहलू जानने पड़ेंगे। अब ऐसा है, ये तो चलिए मैंने आपको बता ही दिया कि चाइनीज ट्रूप ने ये, देखिए यहां पे आपको थोड़ा सा डायनेमिक समझने की जरूरत है। देखो ऐसा है, आप जवाहरलाल नेहरू एक बहुत बड़े लीडर थे। आज तो आप देख रहे हैं कि हमारी जीडीपी बहुत बढ़ गई है और अब हम वाकई में एक अच्छी अच्छी खासी पावर हमारी मिलिट्री, तो हम बोल सकते हैं कि हम विश्वगुरु बन सकते हैं। और भारत तो वैसे हमेशा से विश्वगुरु रहा है, लेकिन उस समय भारत एक बहुत ही, भारत में जो ब्रिटिशर है वो सारे रिसोर्सेज छीन के ले गए थे। भारत में बहुत प्रॉब्लम थी, इकोनॉमी बिल्कुल नेगेटिव में थी, बहुत मुश्किल था। लेकिन उसके बावजूद Jawaharlal Nehru foreign minister, foreign external affair जो थे ना, वो अपने पास ही रखते थे, वो किसी का हस्तक्षेप उसमें, क्योंकि उनकी फॉरेन पॉलिसी जितनी ज्यादा, देखिए जवाहरलाल नेहरू बहुत ही किताबी थे और जितनी नॉलेज फॉरेन अफेयर्स में जवाहरलाल नेहरू को थी उसमें किसी को भी नहीं थी, वो ज्यादा हस्तक्षेप नहीं करते थे, वो अपने आप अपने पास ही रखते थे, ठीक है। अभी मैं आपको सारे डायनेमिक्स क्लियर कर रहा हूं, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो क्या था कि जब जब भारत इतना गरीब था तब जवाहरलाल नेहरू जो है, भारत आजाद हुआ था, तब जाके वो पूरी दुनिया में कहते थे कि India will lead the world, Bharat पूरी दुनिया को लीड करेगा। ये बहुत अपने आप में ही बहुत बड़ा स्टेटमेंट है कि जब भारत में, अभी तो हम ये बोल सकते हैं, अभी हमारे पास वो है, लेकिन आप खुद ही सोचिए जब आपके पास कुछ नहीं हो, आपने कोई एग्जाम नहीं निकाला है, आपकी किसी को आपसे कोई उम्मीदें नहीं है, और तब अगर आप बोले कि पूरी दुनिया को बता एकदम ताल ठोक के कि हम लीड करेंगे, कितनी बड़ी बात है, और कॉन्फिडेंटली। तो ये जवाहरलाल नेहरू, अब जवाहरलाल नेहरू चाहते थे कि china का सपोर्ट हो, भारत और china जैसे पहले था ना 55% कंट्रोल करते थे, वैसे ही एक third world Jawaharlal Nehru create करना चाहते थे, और थर्ड वर्ल्ड को लीड जवाहरलाल नेहरू मतलब भारत करना चाहता था। देखो कोल्ड वॉर जब शुरू हुआ तो दो हिस्से हो गए, एक सोवियत और एक अमेरिका। थर्ड वर्ल्ड मतलब तीसरा हिस्सा, ना हम अमेरिका के साथ जाएंगे ना सोवियत के साथ। भारत और china अगर साथ में आ जाते तो हम अमेरिका को भी काउंटर कर देते और सोवियत को भी काउंटर कर देते। आप समझ रहे हैं, हम दोनों को काउंटर कर सकते थे। ये जवाहरलाल नेहरू का मिशन था कि अगर हम दोनों साथ में आ जाएं तो कोई भी हमको हरा सकता ही नहीं। और यहां पे जो भी जवाहरलाल नेहरू के इर्द गिर्द मिनिस्टर्स थे और जो जैसे के एम पनिकर जो थे वो एम्बेसडर थे, डिप्लोमेट, तो प्रो चाइनीज थे। अब हमको china की गलत हरकतों को बर्दाश्त नहीं करना चाहिए था, लेकिन हमने इस उम्मीद में किया कि चलो कोई बात नहीं, तिब्बत पे china का बहुत टाइम से वर्चस्व रहा है कोई, हालांकि इसी दौरान भारत ने बर्मा से भी ट्रीटी साइन की, नेपाल से भी ट्रीटी साइन की, ठीक है, लेकिन तिब्बत, हम ये देखते हैं कि तिब्बत को आ, हमने रिकॉग्नाइज कर लिया, मतलब जो china ने तिब्बत के साथ किया। ये तो पहला पहलू। दूसरा पहलू ये है, भारत ने तीसरा वर्ल्ड बिल्कुल बनाया, non align movement, Indonesia, Yugoslavia के टीटो, इधर इजिप्ट के नासिर और इधर भारत, तो इन सबने मिलकर नॉन अलाइन मूवमेंट चलाया कि ना हम china के, ना हम सोवियत के साथ है, ना हम अमेरिका के साथ है, हम अकेले रहेंगे। सिंपल सी बात है, हम अकेले रहेंगे बिल्कुल भी, ठीक है। ये पंचशील, I am really, अरे यार स्पेलिंग कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
तो आ, हमने ये बोला। अब ऐसा है कि नॉन अलाइन मूवमेंट जो चल रहा था, हम किसी खेमे में गए नहीं, हम अमेरिका की तरफ नहीं गए और हम सोवियत की तरफ नहीं गए। अब हमने तीसरा वर्ल्ड बनाया। अब यहां पे ही दोस्तों ये बात आती है कि यूनाइटेड नेशंस की सदस्यता हमको दी गई, बिल्कुल दी गई। इनफैक्ट अमेरिका ने बोला था परमानेंट मेंबरशिप के लिए, आपको पता ही है ना, यूनाइटेड नेशंस ने पांच परमानेंट मेंबर है जिनके पास सबसे ज्यादा पावर है, ये सब न्यूक्लियर वेपन्स, न्यूक्लियर कंट्रीज हैं। इसमें अमेरिका है, वो पता ही यार मैं क्यों रिपीट कर रहा हूं, बट कोई बात नहीं, china है, फ्रांस, रशिया और यूके, ये है। तो दोस्तों भारत को सदस्यता दी गई थी कि आप आओ ज्वाइन कर लो यूनाइटेड नेशन, जवाहरलाल नेहरू ने ठुकरा दिया और जवाहरलाल नेहरू ने वो china को दे दिया। ये बिल्कुल सच है। उस समय ट्रूमैन ने बाकायदा ये बोला कि आप आइए, आप बैठिए यूनाइटेड नेशंस में, हम आपको मेंबरशिप दे रहे हैं, लेकिन china, भारत ने ठुकरा दिया। अब दोस्तों प्रॉब्लम ये है, चार नेशन भारत की परमानेंट स्थायी सदस्यता के लिए तैयार हैं, खाली china वीटो करता है, सिर्फ china वीटो करता है, वीटो मतलब ना करने की ताकत, सिर्फ china भी उसमें अड़ंगा लगा रहा है। और भारत ने china को बल्कि लेके आया कि आप इनको दे दो, लेकिन उसमें ये तो देखिए गलत तो है, ठीक है, एक गलती है जवाहरलाल नेहरू की। एक से, अगर इसका पहला पहलू देखिए भाई, यूनाइटेड नेशंस की परमानेंट मेंबरशिप बहुत बड़ी बात है ना, बहुत बड़ी बात है। आज हम, हमारे पास सब कुछ बहुत ज्यादा ताकत होती अगर हम परमानेंट मेंबर होते, नॉन परमानेंट मेंबर तो india रहा है। लेकिन अब इसके दूसरे आप पर्सपेक्टिव में देखिए, बहुत सारे राइटर्स ये भी लिखते हैं ना, देखो हमने तीसरा वर्ल्ड क्रिएट किया था, समझ रहे हो, अमेरिका ने हमको ऑफर दिया था, अगर हम अमेरिका का ऑफर मानते, क्योंकि अमेरिका की चल रही थी उस समय पूरी दुनिया में, तो हम अमेरिका के खेमे में जाते। और यकीनन मानिए अमेरिका करता क्या है आप देख लीजिए, वो एशिया पे अमेरिका कोई ऐसा थोड़ी ना कि भारत का जिगरी दोस्त है, वो तो अपना इंटरेस्ट से चाहता था। आज भारत में अमेरिका के बेसेस होते अगर जवाहरलाल नेहरू ने, हालांकि बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, इसमें विवाद है, लेकिन जितना मैंने पढ़ा हो सकते थे, अमेरिका भारत को पूरा कंट्रोल कर सकता था जैसे उसने एशिया की बहुत सारी कंट्रीज के साथ किया, ठीक है। तो उस हिसाब से यूनाइटेड नेशंस का प्रस्ताव ना पास करना ठीक था। दूसरी चीज, सोवियत वीटो कर देता उस समय, उस समय सोवियत भी वीटो कर देता तो और हमारी किरकिरी हो जाती कि हम यूनाइटेड नेशन की सीट लेने गए, मिली भी नहीं, और देख लो क्या मुंह काला करवा के आ गए। ये तो आज हम देख रहे हैं ना कि ये नहीं किया तो ऐसा था। तो जवाहरलाल नेहरू ने ये, ये नहीं जो एक्सेप्ट किया और china को दे दिया, ये एक तरीके से सही भी है और एक तरीके से गलत भी, इसके दोनों मत आपको पता होने चाहिए, दोनों एक सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, ठीक है। अब दोस्तों क्या हुआ कि कहानी आगे बढ़ती है, भारत को लगा कि हमारा, हम china के साथ सब कुछ बढ़िया कर रहे हैं, लेकिन धीमे धीमे china ने अपनी पकड़ बनानी शुरू की। भारत चाहता था और china भी चाहता था कि एशिया अफ्रीका को वो लीड करे, थर्ड वर्ल्ड जिसको बोला जाता है, ठीक है, बहुत सारे देश उस समय ये चाहते थे, लेकिन भारत इस समय सबसे आगे था। और जवाहरलाल नेहरू की पॉलिसी वाकई बहुत कमाल की थी, फॉरेन पॉलिसी, लेकिन उसमें किसी की दखल अंदाजी, इसमें एक चीज ये भी है ना, देखो सरदार वल्लभ भाई पटेल उन्नीस सौ पचास में चले गए, सरदार वल्लभ भाई पटेल होते, देखो सरदार वल्लभ भाई पटेल एक अकेले लीडर थे जो जवाहरलाल नेहरू की गलत बातों को काउंटर करते थे। याद रखिएगा, जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल बहुत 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 भाई थे ये दोनों, आप समझ लीजिए। नेहरू छोटे भाई थे पटेल के। आपको विश्वास नहीं होगा कि जब पटेल गए ना, पटेल के बच्चों का ध्यान नेहरू ने उनको पढ़ाया लिखाया एक एक चीज, बहुत प्यार करते थे दोनों, लेकिन मतभेद होते हैं। पटेल एक ऐसे नेता थे जो नेहरू को काउंटर करते थे, और पटेल ने china के लिए बोला था, तिब्बत के लिए, ये सही नहीं उनको लगा था, ठीक है, कि हमको इतना ज्यादा झुकना नहीं चाहिए china के खिलाफ, बाद में प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन 1950 में पटेल चले गए, तो नेहरू को रोकने वाला एक तरीके से कोई नहीं था, ये उनका पूरा डिसीजन होता था। अब दोस्तों क्या है, जब वक्त आगे बढ़ता है, जवाहरलाल नेहरू जब मतलब ये पूरा रिलेशंस, तब इधर ज़ो इनलाई भी, ज़ो इनलाई जो प्राइम मिनिस्टर वहां पे प्रीमियर बोला बोला जाता china में, भारत आया, ठीक है। अब एक तरफ china भारत, देखिए पंचशील एग्रीमेंट साइन किया कि हम पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, फाइव पॉइंट है ना, पीसफुल रहेंगे। चलो बता दो फटाक से कमेंट बॉक्स में पंचशील क्या था, हम पीसफुल रहेंगे, एक दूसरे की संप्रभुता और ज्यादा इंटरफियर नहीं करेंगे, एक दूसरे के सपोर्ट करेंगे, ठीक है। ये china और भारत उस समय लग ही नहीं रहा था कि china कभी भारत पर अटैक करेगा, ठीक है। और उन्नीस सौ चौवन में जाओ इनलाई आया, जाओ इनलाई भारत आया और सब कुछ बहुत बढ़िया, ढोल नगाड़े से स्वागत किया गया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब 1955 के बाद से दोस्तों प्रॉब्लम शुरू हो गई। अब देखिए प्रॉब्लम क्या है। देखिए china में प्रॉब्लम्स ये हैं कि china एक अपॉर्चुनिस्टिक नेशन है, उसको जहां पे अपॉर्चुनिटी मिलेगी वहां पे वो देखेगा। china में समय क्या हो रहा था, माओ जेडोंग आ गए थे। माओ जेडोंग की जो इकोनॉमिक पॉलिसी थी वो पूरी तरीके से फेल हो गई थी। जब भी जनता तुम्हारे ऊपर गुस्सा करे उसका माइंड डाइवर्ट कर दो। china में जब भी प्रॉब्लम होती है भारत के साथ कुछ ना कुछ जरूर china करता है, ये उसकी नीति रही है। china की माओ जेडोंग की जो फॉरेन जो इकोनॉमिक पॉलिसी थी, माओ जेडोंग बहुत बड़े रेवोल्यूशनरी थे, लेकिन इकोनॉमी का एबीसीडी उनको नहीं आता था। 1960 के दौरान जो ग्रेट लीप फॉरवर्ड थी ना उनकी इकोनॉमिक पॉलिसी की, हम बिल्कुल स्वायत्त हैं, हमको किसी से स्टील बनाओ, china में स्टील बनाओ, खुद का स्टील प्रोड्यूस करो, वो स्टील दो दो कौड़ी का था। ग्रेट लीप फॉरवर्ड में सारे कीड़े मकोड़ों को, चिड़ियाओं को मार दिया गया, सबको मार दिया गया। आप समझ सकते हैं, अकाल पड़ गया china में, खतरनाक, सबसे खतरनाक फेमाइन। china में यह हालत हो गई थी कि लोग जो है ना मिट्टी खाने लगे थे, इतनी बुरी हालत हो गई थी नाइनटीन सिक्सटीज में। अब माओ जेडोंग का मूड खराब हो गया, माओ जेडोंग को पार्टी से भी निकालने की पूरी तैयारी कर ही ली गई थी और अल्टीमेटली उनको निकाल भी दिया गया था 1962 के बाद ही उनको निकाल भी दिया गया था। लेकिन दोस्तों माओ जेडोंग ने, वही मैंने बताया ना कि ध्यान भटकाने के लिए china इधर भारत पे अटैक करो। अब क्या हुआ कि 1955, थोड़ा सा हम पीछे चलते हैं, 1955 में देखिए भारत और china के बीच में कोई लाइन तो डिसाइड हुई नहीं थी। जैसे भारत और पाकिस्तान के बीच में अभी एलओसी है ना, प्रॉपर लाइन है, लेकिन भारत और china के बीच में आज भी कोई प्रॉपर लाइन नहीं है। china ने बोला, यही जो 1914 में, थोड़ा पीछे चलिए, मैंने जो बताया था मैकमोहन लाइन, ये जो ट्रीटी है, मतलब ये जो लाइन है, ये तिब्बत से ब्रिटिशर ने साइन की थी कि ये आप, ये आपका एरिया ये हमारा एरिया है। जब तिब्बत china के पास नहीं था, china ने बोला बाढ़ में जाओ तुम, हम कुछ नहीं मानते, ये मैकमोहन मैकमोहन सब साइड में रखो, हम ये कोई नहीं मानते, ये पूरा एरिया, वो तो पूरा अरुणाचल प्रदेश को अपना एरिया बताने लगा था। जब china ने अपने मैप जारी किए तब भारत का मूड खराब हो गया। अक्साई चीन भारत का एरिया china अपने में दिखा रहा है, और इधर पूरा ये नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर जिसको आज अरुणाचल प्रदेश बोलते हैं, मूड खराब भारत का। भारत ने बोला कि अरे ये तो पंचशील डॉक्यूमेंट का, एक दूसरे की संप्रभुता का हम रिस्पेक्ट करेंगे, या क्या कर रहे हो, ये गलत है। china ने बोला बोलते रहो बोलते रहो बेटा, बोलो जो बोलना है बोलो। बट एनीवे चीजें फिर भी ठीक थी। एस राधाकृष्णन जो है, जो हमारे vice president, first vice president और बाद में प्रेसिडेंट भी बने, ये china गए, china विजिट किया इन्होंने। और हम ये देखते हैं उन 1959 आते आते जाओ एनलाई ने 40,000 स्क्वायर किलोमीटर पूरा नेफा टेरिटरी लद्दाख अपने में बता दी, ये हमारा एरिया है। अरुणाचल प्रदेश को china आज भी साउथ तिब्बत बोलता है, साउथ तिब्बत है ये तो, अरे हाँ ठीक है, साउथ तिब्बत है ये, इस तिब्बत का सदर्न पार्ट है, ये तो हमारा एरिया है। अब भारत का मूड खराब हुआ। इसी दौरान तिब्बत में क्या हो रहा था, तिब्बत में अपराइजिंग शुरू हो गई। 1959 में तिब्बत ने अपराइजिंग शुरू कर दी। वहां के लोग china के, china का क्योंकि ब्रूटल, उनको पता ही है वहां पे कम्युनिज्म था, कैसी वहां पे वो धर पकड़ करते थे, तो तिब्बत के लोग दलाई लामा खड़े हो गए, वहां पे लाखों लाखों लोग खड़े हो गए china के खिलाफ कि हम तुम्हारा ये रूल बर्दाश्त नहीं करेंगे। फिर एक साइड से china ने क्रैकडाउन करना शुरू किया, भागे दलाई लामा अपने लाखों फॉलोअर्स को लेके वहां से भारत आए। फिर उस समय तो दलाई लामा 16 साल के थे, 16 की आप देख लीजिएगा थोड़ा, 16 की 19, 19 साल के थे शायद, लेकिन भागे भारत आए, भारत आए दलाई लामा जो आज है ना, भारत में शरण ली उन्होंने। अब देखो भारत और china के संबंध अब बहुत बिगड़ने वाले हैं। कैसे? भारत बिल्कुल भी नहीं चाहता था, china बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि दलाई लामा को भारत शरण दे। दलाई लामा उनके गले की फांस थी, उनको पता है कि कोई अगर प्रॉब्लम करेगा तो यही करेंगे। भारत ने शरण दे दी। भारत नहीं बर्दाश्त करेगा, हम क्यों बर्दाश्त करेंगे, ये तो सरासर गलत है ना। अब ऐसा है, जब दलाई लामा को शरण दी, china आग बबूला हो गया। उन्होंने बोला ऐसा कैसे कर सकते हो तुम, ये तो बिल्कुल गलत है, we will not at all accept this. China ने मैकमोहन लाइन को भी इसी दौरान बोला कि हम नहीं मानते मैकमोहन लाइन, खड़ा है सब, क्या है बकवास, ठीक है। 1842 में ये बेसिकली एक जो ट्रीटी साइन हुई थी, ठीक है, और उन्होंने बोला था कि china ने ट्रीटी साइन नहीं की थी, ये ब्रिटिश india और इंग्लैंड की है, ये हम नहीं मानते, सब बकवास है। और पूरा ये जो 50,000 स्क्वायर माइल्स है ना, सिक्किम, भूटान, अरुणाचल, सब बोला था ये हमारा है। ये सितंबर 1959 तक के china पूरा नॉर्थ ईस्ट चाहता था, वो पूरा हमारा एरिया है, ठीक है, और बिल्कुल बेबुनियाद क्लेम्स है। कहानी आगे बढ़ती है दोस्तों, और खतरनाक चीजें। अब दोस्तों ऐसा है, जब वक्त आगे बढ़ा तो हम ये देख रहे हैं, एक तो दलाई लामा की सरकार जो है ना, आज भी तिब्बत की सरकार दलाई लामा धर्मशाला से अपनी सरकार, अब आप देखिए, अब आप मैप देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये ना हिमाचल प्रदेश यहां से अपनी सरकार चलाते हैं, ठीक है, और ये तिब्बत जो है पूरा का पूरा जो है वो china के पास आ गया है। ओके, अब क्या हुआ, अब दोस्तों ऐसा है, यहां पे था ना मैं, हाँ यहां पे था, मैं टाइमलाइन के हिसाब से समझा कि जैसा कि मैंने बताया कि जो नेहरू है वो एक्सटर्नल अफेयर्स अपने पास रखते थे। अमेरिका बार बार ये आवाज उठा रहा है china को, वो वैसे ही, और इस समय दोस्तों अमेरिका भी काफी मदद कर रहा था। अमेरिका जो है वो हम देखते हैं कि अपने एजेंट्स जो है, अमेरिका हमेशा अपने एजेंट्स भेजता है, वो उसने अपने china में तिब्बत में एजेंट्स भेजना जो है वो शुरुआत कर दी, तो वो चाह रहा था अनस्टेबिलिटी हो जाए किसी तरीके से, ठीक है, भले ही अमेरिका अपने लिए चाह रहा था कम्युनिस्ट कम्युनिज्म ना फैले, लेकिन भारत का भी तो फायदा होता ना इसमें। अब इसी दौरान दोस्तों वीके कृष्ण मेनन आए, एक और बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल। वीके कृष्ण मेनन एक इतने बड़े इंटेलेक्चुअल थे, ऐसा बोला जाता है उनके बारे में कि उन्होंने इतनी किताबें, जवाहरलाल नेहरू किताबी, वीके मेनन उनसे बड़े किताबी, बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल, बहुत पढ़े लिखे, बाद में डिफेंस मिनिस्टर भी बने। उनके बारे में बोला बोला जाता है कि एवरीथिंग अंडर द सन उनको मालूम था, इतनी ज्यादा भयानक नॉलेज, चाहे साइंस ज्योग्राफी, बहुत ज्यादा नॉलेज थी वीके कृष्ण मेनन। हालांकि उनका बहुत कंट्रोवर्सी भी होता है, उनको ये भी अय्याश थे एंड ऑल, बहुत सारी उनको कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्सी भी है उनको लेके, बट हम उस पर, वो बाद में डिफेंस मिनिस्टर बन गए, ठीक है, वीके कृष्ण मेनन, नेहरू ने उनको डिफेंस मिनिस्टर बनाया। वीके कृष्ण मेनन थे कम्युनिस्ट, ठीक है, और अगेन भाई कम्युनिस्ट तो आप समझ ही रहे हैं कि वो china को सपोर्ट करेंगे, तब भी ज्यादा कुछ china पे बोला नहीं। लेकिन दोस्तों हम ये देखते हैं 1960 में जाओ इनलाई और जवाहरलाल नेहरू भारत में आया, अगेन बाउंड्री इश्यू पे डिस्कशन हुआ। एक चीज और, पंचशील एग्रीमेंट, देखिए पंचशील एग्रीमेंट की बात करें, देखिए china ने कितना बड़ा धोखा दिया है भारत को। उन्नीस सौ चौवन में जब पंचशील एग्रीमेंट साइन हुआ, हमने तो तिब्बत को रिकॉग्नाइज कर लिया, हमने china को भी रिकॉग्नाइज कर लिया, लेकिन china ने कश्मीर पे एक शब्द नहीं बोला। china ने यह तक नहीं माना कि कश्मीर भारत का हिस्सा है। china आज भी इसको नहीं मानता, यह भी नहीं कहता कि वो पाकिस्तान का, लेकिन नहीं मानता भारत का है। हमने सब कुछ china की शर्तें मान ली, लेकिन china ने कुछ नहीं। अभी ये तो दोस्तों अभी एस्केलेशन है, आप समझ रहे हैं, तो ये चीज है। अब भारत ने बहुत सारे मैच दिए china को कि आप देखिए बाउंड्री शो हमने, हमारे पास इतने, china ने सब मानने से मना कर दिया कि नहीं ये वाला एरिया पूरा का पूरा हमारा है, बाउंड्री डिस्प्यूट तो अभी है, आप समझ रहे हैं। अब दोस्तों china ने कोई भी बातचीत करने से मना कर दिया। इसी दौरान china ने रोड बनाना शुरू कर दिया, अक्साई चीन एरिया में पूरा रोड बनाना शुरू कर दिया और पेट्रोल एक्टिविटीज बढ़ गई। अब हम ये देख रहे हैं कि वक्त आगे बढ़ता है, यहां पे वीके कृष्ण मेनन थे, जवाहरलाल नेहरू थे। एक बहुत बड़ी गलती हो गई जवाहरलाल नेहरू से, ये सबसे बड़ी गलती, फॉरवर्ड पॉलिसी। जब पता चला कि दोस्तों ये वाला जो एरिया है ना अपना, ये अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया, ठीक है, वहां पे china ने कब्जा करना शुरू कर दिया था, आगे बढ़ना शुरू कर दिया था, आप समझ रहे हैं।
आगे बढ़ना शुरू कर दिया था। वहां पे china ने तेरह चौकियों पे कब्जा कर लिया। अब जब यह पता चला भारत को, भारत का मूड खराब हो गया। अब क्या करें, यह बहुत बड़ी, भारत ने फॉरवर्ड पॉलिसी अपना ली। फॉरवर्ड पॉलिसी का मतलब क्या? सिंपल सी बात है, तुम्हारे एरिया पे कोई कब्जा करे, तुम आगे बढ़ के उसके एरिया पे उसको पीछे ढकेलो, उससे लड़ाई करो। फॉरवर्ड पॉलिसी एक गलती थी, हमको वहीं पे ही रहना चाहिए था। गलती क्यों थी? भारत की आर्मी जो है, देखिए हमने 1962 तक भारत की आर्मी पे इतना ध्यान नहीं दिया क्योंकि हम बहुत तेजी से डेवलप कर रहे थे, है ना, और उस समय हमको डेवलपमेंट की जरूरत भी बहुत ज्यादा थी, नए नए इंस्टीट्यूट्स खुल रहे थे, सब कुछ। जवाहरलाल नेहरू को यह लग रहा था कि हम तो भैया यूनिटी इन डाइवर्सिटी में बात करते हैं, वासुदेव कुटुंबकम की बात करते हैं, हमको, हम पे कोई हमला नहीं करेगा, लेकिन ये गलत साबित हुआ। फॉरवर्ड पॉलिसी, उस समय भारत की जो सेना थी वो दो तीन लाख के आसपास थी। अब भैया चाइना सिविल वॉर लड़के आया था, ठीक है, और ऊपर से सोवियत चाइना सिविल वॉर लड़के आया था। चाइना के पास पचास लाख की सेना थी, चालीस से बहुत, वहां पे हर लोग वो लड़ने को तैयार थे। और चाइना, इधर सोवियत का भी थोड़ा सपोर्ट था, हालांकि सोवियत भारत को भी पूरा सपोर्ट कर रहा था, ऐसी बात नहीं है, भारत सोवियत काफी अच्छी दोस्ती रही है ना। जवाहरलाल नेहरू ने बनाया फॉरवर्ड पॉलिसी पर, फॉरवर्ड पॉलिसी मतलब चौकियां बनाना शुरू कर दो, आगे बढ़ते जाओ, आगे बढ़ते, ठीक है, वो आगे आना, तुम और आगे बढ़ के चौकियां बनाओ, और आगे वहां पे बेस कैंप। अब चाइना को लगा कि ये तो भारत एग्रेसिव हो रहा है, और यहां पे भारत को थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली काम लेना चाहिए था, यूनाइटेड नेशन जाना चाहिए था, अमेरिका से बोलना चाहिए था, ब्रिटिश से, लेकिन ये नहीं हुआ। यही फॉरवर्ड पॉलिसी के दौरान चाइना ने अक्टूबर में 21 अक्टूबर को अटैक कर दिया। 21 अक्टूबर को अटैक किया दोस्तों, एक के बाद एक चाइना ने एरिया अपने कब्जे में लेता गया, यहां तक आसाम के तेजपुर तक चाइना की आर्मी पहुंच गई थी, आप समझ रहे हैं। और अल्टीमेटली इसमें बहुत ही फेमस बैटल लड़ी गई थी, बैटल ऑफ रेजांगला। शैतान सिंह को परमवीर चक्र मिला। क्या कमाल की हीरोइक स्टोरी है। यहां पे 120 लोगों ने पूरे चाइनीज आर्मी को मजा चखाया था। बहुत मुश्किल था लड़ना, भारत के पास वेपन्स नहीं थे, भारत के पास आधुनिक हथियार नहीं थे, भारत के पास यहां तक पहाड़ों में लड़ने का कोई एक्सपीरियंस नहीं था, क्योंकि अभी तक हमने लड़ाई नहीं की थी। भारत के पास कपड़े भी नहीं थे कि जो इतनी ठंड में कैसे हम काम करेंगे। भारत के पास एक तरीके के, भारत के आर्मी के पास ज्यादा कुछ था नहीं, लेकिन उसके बावजूद हमने बहुत पराक्रम दिखाया। 21 नवंबर में फाइनली 21 नवंबर में जब भारत ने अमेरिका से मदद मांगी एयरफोर्स से, ठीक है, तो किसी तरीके से फिर भारत को मदद मिली। और फिर चाइना ने, हम ये देखते हैं कि यहां पे सीज फायर जो है वो वहां पे बंद किया, ठीक है, 20 किलोमीटर पीछे हटी। लेकिन दोस्तों इस समय चाइना जो है वो 90 किलोमीटर आगे आ चुका था, आप समझ रहे हैं। और चाइना जो है वो पूरा अक्साई चीन एरिया ले गया उन्नीस सौ बासठ में, जो भारत अपना बताता था।
ये आप समझे, 1962 के बाद हमने सबक लिया और अब हमने अपनी आर्मी को स्ट्रांग किया। लेकिन जवाहरलाल नेहरू को इतना झटका पहुंचा, नॉन अलाइंड मूवमेंट उन्होंने चालू किया था, लेकिन एक भी नॉन अलाइंड कंट्री, ना ही इंडोनेशिया, ना ही युगोस्लाविया, ना ही इजिप्ट, किसी ने कुछ नहीं बोला china को, सब चुप थे। जवाहरलाल नेहरू को इतना धक्का पहुंचा, 1964 में उनकी मौत हो गई थी ना दो साल बाद, तो ये ऐसा बोला जाता है कि वो सदमे में मर गए थे। वो इतना ज्यादा दुखी थे कि ऐसा कोई कर कैसे सकता है। china, एक तो china ने इतना बड़ा धोखा दिया, बाद में गलती का एहसास हुआ, china ने में इतना बड़ा धोखा दिया, और उसके बाद फिर एक वर्ल्ड, एक नॉन अलाइंड कंट्री जो है वो नहीं बोला ये बात कि आपने मतलब china को कंडेम नहीं किया, ऐसी हालत थी। बट उसके बाद हमने सबक लिया और फिर अपने अपनी आर्मी को स्ट्रांग करना शुरू किया। उसके बाद china से और भी स्कर्मिशेस, लेकिन अब जो china आगे, china उसने उसके बाद china ने क्या किया, china करता क्या है, जैसे अभी आपने देखा ना, china करता है कि वो आगे बढ़ता रहता, आगे बढ़ता रहता, अगर उसको कोई रोकने वाला नहीं ना तो आगे बढ़ता जाएगा। लेकिन इस बार भारत तैयार था और जब भी china ने आगे बढ़ने की कोशिश की, इसके बाद china जब जब आगे बढ़ा भारत ने पीछे खदेड़ दिया। और अब तो कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि china को इस समय बहुत नुकसान होगा। अगर इस समय दोस्तों यकीन मानिए भारत और china का वॉर होता है, भारत के जीतने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है, ठीक है, क्योंकि china नहीं टिक सकता। china को बहुत सारी चीजें इस समय देखनी है, china बिल्कुल कॉर्नर हो गया है, इसीलिए china के समय हालत खराब हुई और पीछे हटा वो। लेकिन एंक्रोचमेंट किया है तो डिफेंस मिनिस्ट्री ने भी बता, बोल दिया है कि जो china है वो फिंगर, जो अभी पूरा इशू चला था ना, वो आगे आया है, वो पंगोंग सो लेक पे वो उधर से आगे तो आया है, ठीक है। अब 1965 में हम ये देखते हैं कि फिर china ने ये बोला कि india ने सिक्किम china बाउंड्री को क्रॉस कर लिया है। बट ये तो चलिए देखिए, अभी जो रिलेशन 1962 से लेकर 1971 तक रिलेशन बहुत अच्छे नहीं थे। अर्थात इधर अमेरिका में क्या चल रहा है, अमेरिका और china के भी रिलेशन बहुत खराब है, बहुत अधिक खराब है। लेकिन 1971 में अमेरिका और china साथ में आए। इसमें सबसे बड़ा रोल माना जाता है उस समय अमेरिका के जो एडवाइजर थे हेनरी किसिंगर, बहुत बड़े डिप्लोमेट माने जाते हैं, और इधर china के जो एनलाई, इन दोनों में दोस्ती हुई। तो china इधर जो रिचर्ड निक्सन थे वो china गए बाकायदा, उन्होंने ट्रिप मारी और china और अमेरिका साथ में आया। ऐसा इसलिए भी था क्योंकि china से के सोवियत से रिश्ते खराब हो गए थे, सोवियत का बॉर्डर इशू चल रहा था, तो सोवियत से रिश्ते बहुत अच्छे नहीं थे, नहीं उस समय लग रहे थे china के। अब भारत की समय दिक्कत, अब देखिए ऐसा है कि भारत में एक और प्रॉब्लम थी, china ने उस समय न्यूक्लियर परीक्षण कर लिया था, भारत के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं थे। अगर उन्नीस सौ बासठ में हमारे पास न्यूक्लियर वेपन होते तो किसी की हिम्मत नहीं थी। हालांकि हम बना सकते थे, हम बना सकते थे न्यूक्लियर वेपन, लेकिन हमने बनाया नहीं। होमी भाभा ने बोला था कि हम न्यूक्लियर वेपन पे काम करें, अगर आप चाहें तो हम काम कर सकते हैं, लेकिन ये रोक दिया गया कि सही नहीं रहेगा। लेकिन बाद में 1975 में हमने न्यूक्लियर वेपन बनाया बाकायदा, ऑपरेशन लाफिंग बुद्धा।
हमने टेस्ट किया, न्यूक्लियर परीक्षण किया 1998 में पोखरण में, तब हम न्यूक्लियर पावर होकर आज हम पे कोई आंख उठा के नहीं देख सकता, ठीक है। तो 1974 में china ने जो भारत ने न्यूक्लियर टेस्ट किया उसको क्रिटिसाइज किया, बहुत क्रिटिसाइज किया, कह रहे ऐसे कैसे आप न्यूक्लियर टेस्ट कर सकते हो, समझ रहे हो। लेकिन दोस्तों एक्चुअली क्या था कि अभी china जो है वो अमेरिका की तरफ चला गया, ठीक है, और सोवियत का भी अमेरिका की तरफ झुकाव, तो भारत को लगा कि यार ऐसा सही नहीं, कब तक हम china से ऐसे दुश्मनी मोल लेते रहेंगे। अब 1975 में थोड़ी पॉलिसी भी चेंज होगी, माओ जेडोंग चले गए, उनका देहांत हो गया और डेंग शियाओपिंग आ गए। china का जो मॉड, आज जो china में मॉडर्निज्म है उसका श्रेय जो है वो डेंग शियाओपिंग को दिया जाता है, ये आपको पता ही है ना। और फिर इंदिरा गांधी क्या राजीव गांधी, राजीव गांधी के समय में रिश्तों को सुधारने की कवायद की गई, समझ रहे हैं। तो 1976 में ये शुरू हुआ और 15 साल से जो रिश्ते बिल्कुल ठप्प पड़े हुए थे, तब डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेशन जो है वो china और भारत के स्टार्ट हुए। अटल बिहारी, जब जनता पार्टी की सरकार थी तो अटल बिहारी फॉरेन मिनिस्टर थे, ये आपको पता है। अटल बिहारी china गए, पहली बार china गए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब उसके बाद देखिए भारत ने सिक्किम को अपने पास ले लिया, अरुणाचल प्रदेश को स्टेट बना दिया, तो china ने इसको कंडेम किया। अरुणाचल प्रदेश को वो अपना हिस्सा मानता था ना, भारत ने बोला अरे भाड़ में जाओ, ज्यादा बोलोगे तो तुम्हारे ही एरिया ले लेंगे, <laughs> जोक था ये। बट china ने इसको कंडेम किया, लेकिन उसके कंडेम करने से क्या होता है। फिर राजीव गांधी के समय में रिश्ते बहुत अच्छे हुए और राजीव गांधी से लेकर अभी तक रिश्ते ठीक ठाक चल रहे हैं। लेकिन अभी दोस्तों इतना खराब हो चुका है, जो 1920 वाला, सॉरी 2020 वाला जो कॉन्फ्लिक्ट था ये बहुत खराब। राजीव गांधी के समय में राजीव गांधी गए, china गए, और यहां पे दो कंट्रीज ने, दोनों देशों ने ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप बनाया बाउंड्री इशू को सॉल्व करने के लिए और इकोनॉमिक रिलेशंस के लिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और ट्रेड में हम पूरा सपोर्ट करेंगे। आप समझिए ये चीज हुई। उसके बाद दोस्तों म्यूचुअल कोऑपरेशन की बात हुई। फिर हम आगे बढ़े, 1998 में हमने सेकेंड न्यूक्लियर टेस्ट किया। देखिए एक्चुअली क्या है कि यहां पे बड़ी एक कॉमेडी चीज हुई थी। ब्रिजेश मिश्रा उस समय, ब्रिजेश मिश्रा को बहुत ताकत थी, अटल बिहारी वाजपेयी के एडवाइजर, और बहुत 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 ज्यादा उनको ताकत थी, ठीक है। तो एक्चुअली क्या था कि ब्रिजेश मिश्रा ने यहां पे china को क्रिटिसाइज करते हुए अमेरिका को लेटर भेजा और अमेरिका ने वो china को बता दिया, ठीक है। बिल क्लिंटन थे उस समय, और china को उस समय बहुत मूड खराब हुआ कि अरे आप हम पे हमारे ऐसे क्रिटिसाइज करो, ये क्या बात हुई। एनीवे वो एक ये थोड़ा सा, लेकिन जब भारत ने सेकेंड न्यूक्लियर टेस्ट किया तो china ने बहुत कंडेम किया कि आप ऐसा कैसे कर सकते हो, और इधर अमेरिका ने भी कंडेम किया, आपको पता ही अमेरिका भी बहुत आंख बबूला हो गया था। बिल क्लिंटन बोले अरे ऐसे कैसे कर सकते हो, तुमने थोड़ा बोलते रहो बोलते रहो, इस कान से सुन रहा हूं दूसरे कान से निकाल रहा हूं, बोलो बोलो जितना बोलना है बोलो। तो अमेरिका ने फिर बुलाया और भारत को बोला कि ठीक है कोई पॉलिसी बनाओ, तो फिर india की फर्स्ट यूज पॉलिसी आई। इसके बाद दोस्तों china, देखिए china जो है वो छोटी मोटी जो प्रॉब्लम्स है ना वो क्रिएट करता रहा, बाउंड्री इश्यूज रहे हैं, कभी वो आगे बढ़ जाएगा, टेंट बना लेगा, फिर भारत की आर्मी उसको पीछे ढकेलती है। लेकिन इस बार हम गलती नहीं कर रहे हैं, हम जहां हैं वहीं हैं, उससे आगे नहीं आने देना china को, आप समझ रहे हैं। तो हम एग्रेसर नहीं है ना, फॉरवर्ड पॉलिसी में हम एग्रेसर थे, इसलिए china ने अटैक कर दिया। ये चीज आप समझे।
उसके बाद दोस्तों ये बाउंड्री इशू रहे, काफी टाइम तक रहे। Boundary issue in the sense कि आज भी है, आज भी अगर LAC line of actual control अब आ गई, अब लाइन ऑफ उन्नीस सौ बासठ के बाद से बेसिकली, मतलब उन्नीस सौ बासठ क्या ये, अब हम इसको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बोलते हैं, लेकिन वो भी डिमार्केटेड नहीं है। जैसे एलओसी, एलओसी जो पाकिस्तान की है वो तो प्रॉपर उसमें आप देख रहे हैं, लेकिन लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है वो डिमार्केटेड नहीं है, ठीक है, वो हमने मार्किंग लगा रखी, इसीलिए china इसका फायदा उठा, वो चाहता भी नहीं कि डिमार्क मतलब उसको मार्क किया जाए। china इसलिए नहीं चाहता है क्योंकि फिर china आगे कैसे बढ़ेगा, ऐसे china आगे बढ़ता रहता है। लेकिन अब भारत जो है वो बिल्कुल तैयार है, भारत की आर्मी बहुत ताकतवर है। बाउंड्री इश्यूज होते रहे दोस्तों, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड और करते हैं। दो हज़ार नौ में मनमोहन सिंह ने china विजिट किया और तब हमारा ट्रेड जो बहुत बढ़ गया, पचास बिलियन डॉलर तक बढ़ गया। और दो हज़ार चौदह के बाद से तो आपको पता ही है कि दो हज़ार चौदह के बाद से भारत के मार्केट में china का पूरा दबदबा है और भारत और china के ट्रेड रिलेशन बहुत ज्यादा है। दो हज़ार चौदह में इधर प्राइम मिनिस्टर मोदी आए और इधर शी जिनपिंग भी आ गए, और जब से शी जिनपिंग आए उनकी बहुत एग्रेसिव पॉलिसी है, समझ रहे हैं। और हमारा ट्रेड रिलेशन जो है, हमारा ट्रेड डेफिसिट हो गया ना, क्योंकि भारत ने अगर मोबाइल मार्केट की बात करें अस्सी परसेंट उनका कब्जा है, फार्मास्यूटिकल पे साठ परसेंट है, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी साठ सत्तर। तो दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बीस तक भारत और china के ट्रेड रिलेशन थे, लेकिन फिर डोकलाम स्टैंड ऑफ हो गया दो हज़ार सत्रह में, ठीक है। वो डोकलाम में आपको पता है डोकलाम इशू हुआ, फिर उसके बाद किसी तरीके से भारत ने भी एकदम बिल्कुल डट के खड़ा रहा। china बहुत भपकाता रहा, गीदड़ भपकी देता रहा, ये है वो है, हमने उन्नीस सौ बासठ में हराया। भारत का भी ये बोलना था बेटा, बोलना तो नहीं, लेकिन देखिए उन्नीस सौ बासठ के बाद से जितनी बार भी बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट हुई ना, भारत जीता उसमें। china की आर्मी भागी दुम दबा के, पीछे भागी वो, ठीक है। तो दो हज़ार सत्रह में भी भारत पीछे नहीं हटा और फिर china की आर्मी पीछे हटी और फिर इसको रिजॉल्व किया गया डिप्लोमेटिकली। हम हर साल वैसे china से टॉक्स करते हैं। फिर पीएम मोदी यहां पे शी जिनपिंग गोवा में आए, बिग समिट हुई, तो अभी रिलेशन हमारे अच्छे गए। आगे दो हज़ार सत्रह में ये जो डोकलाम में हुआ, ये तो चलिए मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। मोदी और शी जिनपिंग के बहुत बढ़िया सपोर्ट थे, सब कुछ बढ़िया था, ट्रेड में तो अच्छा था, लेकिन बाउंड्री में china जो है वो हमेशा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, समझे कि नहीं। दो हज़ार अठारह में अगेन हम देखते हैं कि जब मोदी और शी जिनपिंग वुहान में मिले, इनफॉर्मल समिट हुई, तब रिलेशंस थोड़े से नॉर्मलाइज हुए। उसके बाद मम्मालापुरम, ये बहुत इंपॉर्टेंट था, तीन सौ सत्तर को एब्रोगेट किया गया। उसके बाद अभी पिछले साल अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में मम्मालापुरम में शी जिनपिंग और पीएम मोदी की मुलाकात हुई, सेकंड इनफॉर्मल समिट थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट समिट मानी जाती है। लेकिन दो हज़ार बीस में, अभी जो दो हज़ार बीस में आपको पता ही कि पंगोंगसो में जो वो आ, फिंगर पॉइंट्स है ना, उसमें जो china आगे बढ़ा है, इसमें फिर रिलेशन बहुत खराब हुए और भारत और china आपस में भिड़े और china की तरफ से भी कैजुअलिटी हुई, भारत की तरफ से भी कैजुअलिटी हुई, आपको पता ही है। और उसके बाद बहुत ही ज्यादा एक कहते हैं ना कि एक सख्त रुख अपनाया हुआ है। अब हम आत्मनिर्भर, china की कंपनी से हम ज्यादा मदद नहीं ले रहे, लेकिन अभी दोस्तों वक्त लगेगा आत्मनिर्भर होने में। अभी तो फिलहाल हमको china की जरूरत है एक तरीके से, धीमे धीमे हम आत्मनिर्भर हो जाएंगे, लेकिन फिर भी china को भारत छोड़ कर रहा है। ट्रेड रिलेशन जो इतना बड़ा ट्रेड डेफिसिट है और ट्रेड रिलेशन जो है china से, वो भी हम कोशिश कर रहे हैं कि हम इतना china पे डिपेंड ना। पूरा का पूरा एक सेपरेट लेक्चर है कि इसकी शुरुआत कहां से हुई थी, ये जो पूरी स्कर्मिशेस हुई हैं, ठीक है, दोनों आपस में भिड़े हैं, इसकी शुरुआत कहां से हुई थी, ये स्टडी Glows पे पूरा सेपरेट लेक्चर वो आप देख लीजिएगा। ये 2020 में जो हुआ है इसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, यहां से दिक्कतें शुरू हुई हैं, ठीक है। और अब हम, अब देखिए china को पूरी दुनिया ने काउंटर करके रखा हुआ, बिल्कुल कोने में उसको लिया हुआ है। अमेरिका तो वैसे ही ट्रेड वॉर उसके साथ चल रहा है। बाकी ताइवान का इशू, भारत ने तो अभी ताइवान की जो सेरेमनी थी वो अटेंड की, जो वर्चुअल सेरेमनी हुई, जो उनकी नई सरकार आई, और china ये बिल्कुल भी नहीं चाहता। भारत और अमेरिका ताइवान को रिकॉग्नाइज कर रहे हैं ना, और china की वन china की वन china पॉलिसी है कि ताइवान हमारा ही है, और ताइवान भी कहता है china हमारा है, ठीक है, या ना, मैंने बताया ना चियांग काइशेक भागे थे ताइवान, और वहां से उनकी सरकार वो रिपब्लिक ऑफ china बोलते हैं कि ये पूरा एरिया जो है हमारा है, तो भारत ने उसको रिकॉग्नाइज कब का कर लिया, और भारत ने तो उसकी, तो china और भारत की अभी प्रॉब्लम जो है वो जारी, अब ज्यादा टेंस हो गई है जब से ये डिस्प्यूट हुआ, मई से शुरू हुआ जो, और अब तो खैर चीजें नॉर्मलाइज हो गई हैं। china की भी आर्मी पीछे हटी है, भारत की भी आर्मी, भारत की आर्मी क्यों पीछे हटेगी, भारत के, भारत का तो एरिया था ना, china घुसा था, समझ रहे हैं। ये लेक्चर था दोस्तों, तो ये एक इतिहास था। लेक्चर लंबा हो जाता है, मैं कोशिश करता हूं कि छोटा रखूं, ज्यादा लंबा ना करूं, लेकिन दोस्तों ये लेक्चर लंबे ही होते हैं। आ, कुछ इवेंट मैंने स्किप किए हैं, वो मुझे इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगे, वरना और लंबा लेक्चर हो जाता। सेपरेट इवेंट्स पे मैं लेक्चर ले आऊंगा, जैसे पंचशील पे, 1962 वॉर पे, उस पर मैं सेपरेट लेक्चर ले आऊंगा। आप टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक आईडी वो सब मैंने कमेंट बॉक्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, वहां से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और pdf ले सकते हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, देश Siddhant Agnihotri साइनिंग।